Haryana at 9PM news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट। लॉकडाउन के दौरान जहां जरूरी सामान की दुकानों को छोड़कर सभी दुकानों को बंद किया गया है, वहीं इसके बाद भी कुछ लोग चोरी छिपे न केवल अपना सामान बेच रहे हैं, बल्कि कालाबाजारी करते हुए दामों में भी इजाफा किया गया है। इसमें शराब विक्रेता भी पीछे नहीं है। सैदपुर चौकी पुलिस ने झिंझोली स्थित एक शराब ठेके पर छापा मारा तो वहां पर न केवल खिड़की से शराब बेची जा रही थी, बल्कि उसे ऊंचे दामों पर भी दिया जा रहा था। पुलिस ने सेल्समैन को गिरफ्तार कर उसके खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज कर लिया है। हेड कांस्टेबल रवि कुमार अपनी टीम के साथ लॉकडाउन ड्यूटी के तहत झिंझोली गांव पहुंचे तो वहां पर सरकार द्वारा बंद रखने के आदेश के बावजूद एक शराब ठेके के अंदर बैठे सेल्समैन द्वारा खिड़की से शराब की सप्लाई की जा रही थी। यह देखकर पुलिस टीम के एक सदस्य ने भी आवाज देकर शराब की मांग दी तो ओसी ब्लू मार्का की अंग्रेजी की बोतल छह सौ रुपये मांगे गए, जिस पर पुलिस कर्मी ने पैसे देकर शराब की बोतल ले ली और उसके बाद अपनी पहचान बताने के साथ ही सेल्समैन को बाहर आने के लिए कहा, लेकिन सेल्समैन मुख्य रास्ते से बाहर आने की बजाय पीछे वाले रास्ते से खेतों की तरफ भागने लगा, जिसे पुलिस टीम ने गिरफ्तार कर लिया। आरोपी ने अपनी पहचान गांव भटपुरा, जिला फर्रुखाबाद, उत्तर प्रदेश, झिंझोली के शराब ठेके पर सेल्समैन दलजीत के रूप में दी। आरोपी के खिलाफ आबकारी एक्ट, आपदा प्रबंधन अधिनियम सहित अन्य धाराओं के तहत मामला दर्ज कर गिरफ्तार कर लिया गया है। इसके साथ ही लॉकडाउन के दौरान लागू नियमों को तोड़ने पर पुलिस की सख्ती जारी है। एक दिन पहले जहां पुलिस ने तेरह लोगों के खिलाफ मामले दर्ज किए थे, वहीं आज पुलिस ने सात और लोगों के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत मामले दर्ज किए हैं, जिसमें उचंदी निवासी पवन, खांडा निवासी राकेश, खरखुदा निवासी भारत भूषण बपुनिया, झज्जर निवासी रवि, पीपली निवासी दीपक और राजेश व खरखुदा निवासी राहुल पर कार्यवाही हुई। इकट्ठे होकर सब्जियों को बेचना सब्जी विक्रेताओं को महंगा पड़ गया। पुलिस ने पांच सब्जी व फल विक्रेताओं के खिलाफ मामला दर्ज कर दिया। हालांकि सब्जी विक्रेताओं के पास मार्केट कमेटी के द्वारा दिए गए पास भी थे। हेड कांस्टेबल अनिल जब दिल्ली चौक पर पहुंचे तो पांच सब्जी विक्रेता एक जगह पर अपनी रेहड़ियों को लेकर खड़े थे। जांच करने पर चार लोगों के पास अलग अलग वार्डों में सब्जी व फल बेचने के पास थे, जबकि एक व्यक्ति बगैर पास के ही सब्जियां बेच रहा था। ऐसे में उक्त लोगों ने नियमों की अवहेलना की, जिस पर पांचों कैलाश, रामू, काशीश, किशनलाल व सत्यवान के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत पुलिस ने मामला दर्ज कर दिया। लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।